हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Kaushalendra Singh समस्त सम्मानित छात्र छात्राओं का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं। आज हम विज्ञान विषय के अंतर्गत प्रकरण ध्वनि की जो पाठ्य योजना है वो कैसे तैयार करें उस पर चर्चा करेंगे। जैसे यहाँ पर मिड में पाठ्य योजना लिखा हुआ है, यहाँ विषय, उप विषय, प्रकरण, यहाँ विद्यालय का नाम और यहाँ पर दिनांक लिखा जाएगा। जो राइट साइड है यहाँ पर कक्षा, वर्ग, कालांश, समयावधि लिखा जाएगा। इसके साथ ही साथ यहाँ पर जो सामान्य उद्देश्य हैं उनको यहाँ पर मेंशन करना होगा। यहाँ पर देखिए पांच पॉइंट दिए हुए हैं सामान्य उद्देश्य के, उनको यहाँ लिखा गया है। इसी के साथ ही साथ यहाँ पर जो विशिष्ट उद्देश्य हैं या इन्हें स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स भी बोलते हैं या बिहेवियरल ऑब्जेक्टिव्स बोलते हैं, जिनके अंतर्गत नॉलेज ऑब्जेक्टिव्स जो है यहाँ पर दो पॉइंट्स दिए हुए हैं। फिर है अंडरस्टैंडिंग ऑब्जेक्टिव्स, ये यहाँ पर दिया हुआ है, इसके अंतर्गत भी दो पॉइंट्स हैं। और इसके साथ ही साथ यहाँ पर जो है एक्सपेरिमेंटल ऑब्जेक्टिव्स जो है यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख रहे होंगे यहाँ दो पॉइंट्स दिए हुए हैं। फिर उसी के साथ ये Tlm, teaching learning material, तो ये भी यहाँ दिया हुआ है कि क्या-क्या Tlm हमें यूज़ करना है। इसके साथ ही साथ प्रीवियस नॉलेज जो बहुत महत्वपूर्ण है कि जो टॉपिक पढ़ाने हम जा रहे हैं उससे संबंधित बच्चों को क्या-क्या जानकारियाँ हैं वो सब यहाँ पर हम बताएंगे। और इसके साथ ही जो इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है आप देख रहे हैं एक दो तीन, जो कि तीन कम है, जो कि पाँच एटलीस्ट चार से पाँच के बीच में इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन होनी चाहिए। तो यहाँ पर ये जो चौ-, तीसरा प्रश्न है ये प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन है और इसी से ही हम आगे प्रस्तावना प्रश्न, ये उद्देश्य कथन कि छात्रों आज हम ध्वनि के बारे में विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे, तो ये बोला जाता है। तो टॉपिक यहाँ पर हमने निकलवाया बच्चों से। फिर उसके बाद आता है हमारा प्रेजेंटेशन। जैसा आप यहाँ पर देख रहे हैं प्रेजेंटेशन ही हमारा, यहाँ एक दो क्वेश्चन डेवलपिंग क्वेश्चन पूछे गए और फिर एक्सप्लेनेशन देंगे यहाँ पर, अगर आप देख रहे होंगे यहाँ पर, और इससे पहले भी बनाया होगा। तो जैसे यहाँ पर आप देख रहे होंगे ध्वनि, तो यहाँ पर ये स्पष्टीकरण है ध्वनि का, ये दिया हुआ है ध्वनि का पूरा स्पष्टीकरण है यहाँ पर। ये हम कंक्लूड कर देते हैं, कंक्लूजन निकालते हैं आखिर जो ध्वनि हमारा टॉपिक है। इसके साथ ही ये देखिए इसके बारे में पूरा कंक्लूजन निकला, यहाँ नीचे ध्वनि दिया हुआ है। फिर इसके बाद आती है जो अगला पॉइंट है हमारा प्रेजेंटेशन है, वो यहाँ पर देखिए दिया हुआ है। ये इस प्रकार से दूसरा टीचिंग पॉइंट है और यहाँ पर जो बच्चों की जो प्रतिक्रिया है उनको भी नोट करेंगे और यहाँ पर स्पष्टीकरण दे रहे हैं। और ये लिखा है कंपन जो है ध्वनि कंपन के कारण उत्पन्न होती है, ये सारा जो टीचिंग पॉइंट है उसको हमने यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया और ये कंक्लूजन निकल के आ गया।
इसके साथ ही साथ जो अगला टीचिंग पॉइंट है यहाँ पर ध्वनि उत्पन्न करने से यं, के यंत्रों से ध्वनि उत्पन्न करना, तो ये यहाँ पर जैसे सहनाई, ये लिखा सहनाई है, बांसुरी है, फूंक मारकर ध्वनि उत्पन्न की जाती है, ढोलक है, तबला है, तो ये ध्वनि से संबंधित है। तो ये भी आप यहाँ पर इसको नोट कर सकते हैं। इसी के साथ ये स्पष्टीकरण है यहाँ पर दिया हुआ है। और ध्वनि के प्रकार, ये जो अगला पॉइंट है वो है ध्वनि के प्रकार, जैसे यहाँ दिया हुआ है कि कितनी प्रकार की ध्वनियाँ होती हैं, अपश्रव्य, श्रव्य, पराश्रव्य। और इसके साथ ही साथ यहाँ पर श्यामपट सारांश दिया हुआ है। ये श्यामपट सारांश दिनांक वैसे ही पूरा मेंशन करना होता है। जो जो चीज़ें हमें पढ़ानी होती हैं, जो जो लिखनी होती है, वो ये सब यहाँ पर मेंशन है। और इसके बाद आता है लेखन एवं निरीक्षण कार्य। ये यहाँ पर ये सब में कॉमन ही होता है। उसके बाद पुनरावृत्ति प्रश्न जो ध्वनि से संबंधित हमने पढ़ाया है वो यहाँ पर लिखेंगे और उसको संबंधित पूछेंगे प्रश्न। और जो अंतिम जो रहेगा यहाँ पर वो आपका रहेगा गृह कार्य, जैसा यहाँ पर, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है गृह कार्य, तो गृह कार्य आपको दिया हुआ है, तो इसको आप देख लेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक से ज़रूर कर दीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे आपको टीचर रिक्रूटमेंट या Education से रिलेटेड कोई भी वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।